हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ संध्या, स्वागत है आपका shail ki rasoi में। आज हम बनाने वाले हैं फ्रेंड्स एक नई रेसिपी, तो वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। I hope आपको जरूर पसंद आएगा। और अगर आज की रेसिपी पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा और जो फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं।
आज हम बना रहे हैं फ्रेंड्स फटे हुए दूध की बहुत ही शानदार रेसिपी, आपको ज़रूर पसंद आएगी। जब भी अब दूध फट जाए तो आप उसे फेंकिएगा मत, आप इस तरह से उसकी रबड़ी बना लीजिएगा या फिर आप इसे खीर कह सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनती है और बनाना बहुत इजी है। कई बार होता है कि दूध फट जाता है तो हम उसका छेना निकाल के या तो मिठाई वगैरह बना लेते हैं या पनीर के रूप में उपयोग कर लेते हैं। तो मैं भी जैसे दूध फट गया था तो मैंने इसे निकाल लिया था ऐसे छेना, ये देखिए, लेकिन मैंने फ्रीज़र में रख दिया था। तो जैसे एक दो दिन मैं नहीं बना पाई, मुझे टाइम नहीं मिला, तो मैंने सोचा कि अब इसकी हम दूसरी रेसिपी बना लेते हैं। तो ये थोड़ा सा हार्ड हो गया है, जैसे रखिएगा उसमें फ्रीज़र में तो थोड़ा हार्ड हो जाता है। और पनीर तो आप जैसे एक दो दिन में यूज़ कर लें तो ठीक रहता है। तो ये दो तीन दिन हो गया था तो काफ़ी हार्ड हो गया है। तो मैं इसकी खीर बनाने वाली हूँ, एकदम रबड़ीदार खीर। तो चलिए फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं। और यहाँ मैंने लिया है आधा गिलास दूध, मलाई सहित ले लिया है मैंने, ताकि दूध जो है जल्दी से गाढ़ा हो जाए। अगर आपके पास दूध पाउडर हो तो दूध पाउडर थोड़ा सा घोल दीजिएगा, नहीं तो मलाई सहित आप दूध ले लीजिएगा। तो यहाँ मैंने गैस ऑन करके कढ़ाई रख दी और कढ़ाई में आधा गिलास दूध मैंने डाल दिया। दूध को हम थोड़ा सा गाढ़ा होने देते हैं। जैसे ही थोड़ा सा गर्म हो जाए दूध, हल्का गाढ़ा होने लगे, उसी समय हमें उस छेने को इसमें डालना है। बहुत इजी है फ्रेंड्स, दो तीन चीज़ों में ही बनकर तैयार हो जाती है। अक्सर घर में क्या होता है, कई बार दूध फट जाते हैं और गर्मियों में तो ये बहुत शिकायत होती है। और अगर आप ऐसे ही बनाना चाहते हैं तो आप दूध को फाड़ सकते हैं, नींबू का रस उसमें आप थोड़ा-थोड़ा करके डालिए और दूध आपका जो है वो फट जाएगा और छेना बहुत अच्छे से निकल जाएगा। तो आप जैसे पनीर के रूप में भी उपयोग कर सकते हैं या रसगुल्ले वगैरह बनाना चाहते हैं तो ऐसे कर सकते हैं, या फिर सबसे सरल अगर आपको चाहिए तो आप इस तरह से रबड़ीदार खीर बना लीजिए। तो ये देखिए, इसे मैं थोड़ा हार्ड है तो ऐसे ये ऐसे घीस के इसमें डाल देती हूँ ताकि इसमें अच्छे से बारीक बारीक चले जाए, गुठलियाँ ना रहे। तो ऐसे घीस देंगे पूरे को इसमें अच्छे से, और जितने टुकड़े हैं उसे भी हाथ से हमें मसल के डाल देना है। तो चलिए पहले इसे हम ऐसे घीस के पूरा दूध में डाल देते हैं। पंद्रह से बीस मिनट में ये रेसिपी बनकर तैयार हो जाती है। बच्चों को तो बहुत पसंद आएगी ये। आप इसे रोटी पराठे के साथ खाइए, बहुत अच्छी लगती है खाने में। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं, बिल्कुल खोए जैसी लगती है ये। जब आप इसे बनाकर खाएंगे तो बिल्कुल खोए जैसी लगेगी आपको, एकदम मावा जैसा स्वाद आता है। तो ऐसे चलाते जाइए एक हाथ से और इसे आप डालते जाइए। तो जितना इसमें घिसते बनेगा वैसे घिस के डाल दूँगी, बाकी मैं हाथ से ऐसे मसल के फिर डाल देंगे। तो ये बीच का है तो ये काफ़ी हार्ड हो गया है फ्रीज़र में रखने की वजह से। तो दो तीन दिन हो गया था। मैंने पहले सोचा था कि इसकी मतलब पनीर हम यूज़ कर लेंगे, लेकिन मैं नहीं कर पाई। तो इसलिए इस रेसिपी को मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, क्योंकि हम अक्सर अपने घरों में इस तरह से बनाते हैं। जब भी दूध वगैरह फट जाता है तो इस तरह से हम बना लेते हैं। तो मैंने सोचा मैं आपके साथ शेयर करूँ, आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो ऐसे चलाते जाइएगा, गैस का फ्लेम मीडियम रखिएगा। ये बहुत जल्दी गाढ़ा हो जाता है, टाइम नहीं लगता। ये नहीं कि मतलब आपको आधा एक घंटा टाइम लग जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, एकदम जल्दी से गाढ़ा हो जाता है। अभी हमने इसमें चीनी ऐड नहीं किया है। जैसे ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए उसके बाद चीनी डालेंगे। तो चीनी आप अपने स्वाद के अनुसार डालिएगा। तो मैं यहाँ एक छोटी कटोरी चीनी डाल रही हूँ, क्योंकि ये थोड़ी मीठी रहेगी तभी अच्छी लगेगी खाने में। और चीनी डालने के बाद ऐसे मिक्स कर लेंगे। जैसे ही चीनी घुल जाएगी, चीनी का कच्चापन जो है ख़त्म हो जाएगा, ये अच्छे से पक जाएगी। बस उतना ही हमें रखना है, क्योंकि ठंडा होने के बाद में ये एकदम गाढ़ी हो जाती है। तो थोड़ा हम इसे स्टार्टिंग में पतला ही रखेंगे। आप एकदम सूखा कर देंगे, गाढ़ा कर देंगे तो बाद में ये एकदम सूखा सूखा सा हो जाएगा। तो थोड़ा हमें इसे गीला ही रखना है। और ड्राई फ्रूट्स मैं बाद में इसमें ऐड करूँगी, आप चाहें तो अभी भी ऐड कर सकते हैं या फिर आप ऊपर से डाल सकते हैं। आप देख रहे होंगे कितना जल्दी ये गाढ़ा हो गया। तो इतना ही हमें रखना है। मैंने गैस बंद कर दिया। अब मैं इसे एक कटोरी में पूरा निकाल के आपको दिखाती हूँ कि किस तरह की ये हमारी छेने की खीर बनकर तैयार हुई है। आप इसे रबड़ी भी कह सकते हैं, छेने की रबड़ी भी कह सकते हैं, छेने की खीर भी कह सकते हैं, पनीर की खीर भी कह सकते हैं, क्योंकि ये पनीर से भी बनी है और ये जो छेना हमने निकाला था ये छेने से भी बनी है। तो आप कुछ भी कह सकते हैं इसे। जैसे पूरा कटोरी में हम निकाल लेंगे। इसके ऊपर से मैं बारीक बारीक किशमिश काट के डाल दूंगी ताकि देखने में और ये अच्छी लगे। तो ये देखिए थोड़ा कढ़ाई में बच गया है, मैंने पूरा कटोरी में नहीं निकाला है क्योंकि कटोरी जो है वो फुल हो चुका था तो मैंने पूरा नहीं डाला। अब इसके ऊपर किशमिश डाल देते हैं ताकि देखने में और खाने में ये और भी अच्छी लगे। तो पूरा ऐसे करके हमें डाल देना है। आप अब हमेशा अपने घर में दूध को ज़रूर फाड़ के बनाएंगे। अगर एक बार आप इस तरह से खा लिए तो आपको बहुत पसंद आएगा। आप इसे व्रत में भी खा सकते हैं। जैसे अब अगर आप व्रत रखे हैं और व्रत में अगर आपको मीठा खाने का मन करे तो आप इस तरह से ज़रूर बनाइए, आपको बहुत अच्छा लगेगा खाने में और बहुत टेस्टी हेल्दी दोनों होता है ये। तो ऐसे एक एक किशमिश में टुकड़ा मैंने कर लिया है छोटा-छोटा, ऐसे साबुत किशमिश नहीं रखा हुआ है तो छोटा-छोटा टुकड़ा ऊपर से मैं डाल देती हूँ ताकि देखने में ये खूबसूरत लगे। तो ये देखिए पूरा मैंने डाल दिया। आपको पास से दिखा दूंगी मैं कि किस तरह से ये हमारी छेने की रबड़ी जो है वो बनकर तैयार हुई है फ्रेंड्स। तो ये देखिए बिल्कुल खीर जैसी दिख रही है ये। आप खाएंगे तो एकदम आपको एकदम मावे खोए जैसा स्वाद आएगा, एकदम मुंह में घुल जाएगा डालते के साथ में। आपको लगेगा नहीं कि ये इतनी मतलब सरल रेसिपी है और इतनी टेस्टी बनती है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगा फ्रेंड्स। और अगर आज की ये एकदम easy recipe आपको पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। और जो फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और एक बार आप बनाकर ज़रूर देखिएगा, अगर आपको पसंद आए तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा।